तो कोरबो लोड़बो जीतबो, जी हाँ, यही तो नारा है KKR की टीम का। और फाइनली इस टीम ने राजस्थान की टीम का जो विजय रथ है ना, उसे रोक दिया। पांच नायक कौन थे इस जीत के, पांच बड़ी चीजें जो इस मुकाबले में कोलकाता की टीम को जिता गई। सबसे पहले तो यार क्या ओवरऑल परफॉर्मेंस था, मतलब ये होता है एक टीम गेम और एक टीम विन। जिस तरह से कहते हैं कि एक टीम कैसे जीतती है, एक टीम को किस तरह से खेलना चाहिए, आज कोलकाता की टीम ने वो दिखाया है कि बॉलिंग में भी कंट्रीब्यूट किया, फील्डिंग जबरदस्त थी, बैटिंग कमाल की रही। कमाल की इन द सेंस मतलब हर किसी ने चिप इन किया, कोई कन्वर्ट नहीं कर पाया अपने छोटे स्कोर को बड़े स्कोर में, लेकिन जिसने भी खेला उसने कम से कम ये सोचकर खेला कि चलो एक बड़े स्कोर की तरफ KKR की टीम को ले जा लिया जाए। तो सबसे पहले बात करते हैं निश्चित तौर पर KKR की गेंदबाजी के बारे में, और मुझे लगता है कि जोफ्रा आर्चर ने, माफ़ कीजिएगा मैं राजस्थान, जो KKR की अगर आप इस पूरे के पूरे मुकाबले में चाहे बल्लेबाजी हो चाहे गेंदबाजी हो उसे देखना शुरू करें तो सबसे पहले बल्लेबाजी से शुरू करते हैं। शुभमन गिल ने जिस तरह से बल्लेबाजी की आज के मुकाबले में, बहुत आला दर्जे की बल्लेबाजी थी। सुनील गावस्कर तो उनकी इतनी तारीफ कर रहे थे कि आ, मुझे लग रहा था कि अब आ, शायद सुनील गावस्कर इस वक्त पे अगर किसी बल्लेबाज को सबसे ज़्यादा रेट करते हैं तो वो शुभमन गिल ही है। और जिस तरह के शॉट्स उन्होंने खेले, पहला ही जो उन्होंने छक्का मारा, steady head, balance, follow through, bat, सब कुछ क्या कमाल का था यार पोजीशन। और इसके बाद जिस तरह की शॉट्स उन्होंने खेले, orthodox shot, text book shot, ये सब राहुल द्रविड़ क्लास से निकले हुए खिलाड़ी हैं, वहां से पूरी तरह से सज सवर कर आए हैं, बन कर आए हैं, तो क्लास तो इनमें होगी। वही शुभमन गिल की बल्लेबाजी में हमें देखने को मिली। इसके बाद जिस तरह से दूसरे नंबर पर मैं देखना चाहूँगा, ऑयन मॉर्गन ने जिस तरह से चीज़ों को एंड किया वो बड़ी कमाल की परफॉर्मेंस थी, तो आप ऑयन मॉर्गन को भी इस जीत का हीरो मान सकते हैं बिल्कुल। इसके बाद मुझे लगता है कि जो एक परफॉर्मेंस आज शिवम मावी ने दी वो बड़ी कमाल की थी। दो बड़े बल्लेबाजों का विकेट उन्होंने लिया, जिसमें जॉस बटलर और संजू सैमसन का नाम आता है। संजू सैमसन का पहले विकेट लिया, फिर जॉस बटलर का। पहले ओवर में छह रन दिए थे, दूसरे ओवर की पहली गेंद में जो है वो संजू सैमसन को आउट किया और तीसरे ओवर की पहली गेंद में जो है वो जॉस बटलर को आउट कर दिया। तो ये कमाल का उनका ओवर। फिर नागरकोटी का परफॉर्मेंस बहुत कमाल का, नागरकोटी ने जिस तरह से बॉलिंग की आज और जिस तरह से उन्होंने कैच लिया वो कमाल का कैच। शुभमन गिल ने जो पॉइंट गली के बीच में जो कैच लिया वो कमाल का था। तो ये एक ओवरऑल परफॉर्मेंस था। इसके अलावा अगर बात करें वरुण चक्रवर्ती ने जिस तरह की गेंदबाजी की, वरुण चक्रवर्ती की गेंदबाजी बहुत कमाल की रही आज, उन्होंने दो विकेट चटका लिए। तो ये सारी की सारी चीज़ें जो है ना वो निश्चित तौर पर एक ऐसा स्ट्रैटेजिक पॉइंट बनती है जिसने KKR की टीम को इस मुकाबले में जीत दिला दी। KKR की टीम अब अच्छा अच्छी लग रही है फिलहाल इस जीत के बाद, ओवरऑल परफॉर्मेंस रहा है क्योंकि और राजस्थान का विजय रथ रुक चुका है, वरना राजस्थान आज हैट्रिक लगाने वाली सीजन में पहली टीम बन जाती। अब ये सब बातें निश्चित तौर पर बेहद अहम इसलिए भी हो जाती हैं क्योंकि कोलकाता की टीम को लोग कहीं ना कहीं ये कह रहे थे यार इस टीम में दम नहीं नजर आ रहा है, लेकिन आज कोलकाता की टीम ने दिखा दिया भैया मिलकर खेलेंगे तो किसी भी टीम को किसी भी दिन पर हरा सकते हैं। आपको भी अगर ये लगता है तो शेयर कीजिए वीडियो, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए हमारा चैनल। बहुत बहुत शुक्रिया।